प्यारे बच्चों, हिंदी विषय की कक्षा में आप सबका स्वागत है। मैं आपकी हसीना मैम प्रस्तुत हूँ लेकर पाठ चार, पानी की खोज। आज हम इसका दूसरा और आखिरी भाग पढ़ेंगे। कल हमने भाग एक यानी जो पाठ पढ़ा, उसमें हमने जाना कि टीना जब छत पर सो रही थी तो जीटो नाम का एक प्राणी रॉकेट से उसकी छत पर उतरता है और टीना से साफ पानी माँगता है। जब टीना उसे एक झील पर लेकर जाती है तो जीटो बताता है कि यह पानी तो हानिकारक रसायनों से भर चुका है, क्योंकि लोगों ने इसे गंदा कर दिया है। इसके बाद टीना जीटो को लेकर नदी पर पहुँचती है, लेकिन जीटो देखता है कि आसपास जो कारखाने थे उनसे बहकर जो आया रसायन था उसने नदी के पानी को दूषित कर दिया, जो कि पीने लायक नहीं है। तभी टीना को याद आता है कि उसने गाँव में एक कुआँ देखा था। जब टीना और जीटो उस कुएँ पर जाते हैं तो उन्हें वह पानी भी दूषित मिलता है। इसके बाद टीना परेशान हो जाती है कि उसे कपड़े धोने के लिए, पीने के लिए, नहाने के लिए साफ पानी कहाँ से मिलेगा। इसके बाद बच्चों आइए पढ़ते हैं अगला भाग। जीटो ने बताया, बड़ी बड़ी मशीनों से नदियों, झीलों आदि के गंदे पानी को साफ किया जाता है और नलों के द्वारा उसे घरों, कार्यालयों और कारखानों में भेजा जाता है। कार्यालय बच्चों वह स्थान होता है जहाँ पर कार्य किया जाता है, जिसे हम दफ्तर भी कहते हैं। एक गिलास पानी बनाने में बहुत मेहनत और समय लगता है। अच्छा, टीना आश्चर्य से बोली। हाँ बिल्कुल। सोचो, क्या तुम एक भी दिन जल के बिना रह सकती हो? नहीं, मैं पानी के बिना बिल्कुल नहीं रह सकती। लेकिन उपाय क्या है, तरीका क्या है? टीना चिंतित थी, यानी वो परेशान थी। जीटो मुस्कुराया और बोला, तुम्हारी धरती के लोगों को पानी का इस्तेमाल पूरी सावधानी से करना चाहिए। जल ही जीवन है। पशु पक्षी, पौधे और धरती की प्राय सभी चीज़ों को जीवित रहने के लिए जल की ज़रूरत होती है। लेकिन अगर मनुष्य पानी को इसी तरह गंदा करते रहे तो धरती पर जीवन का अंत हो जाएगा, यानी जीवन जो है धरती पर नहीं बचेगा, सब मर जाएँगे। सारे सौरमंडल में पृथ्वी ही ऐसा ग्रह है जिस पर जल आसानी से मिलता है। किसी दूसरे ग्रह पर जाने से पहले मैं अपने रॉकेट का ईंधन टैंक यहीं से भर लेता हूँ। सौरमंडल मतलब सूरज का परिवार, जिसमें सूर्य और आठ ग्रह शामिल हैं। और ईंधन टैंक बच्चों यानी पेट्रोल डीजल भरने के लिए जो टंकी लगी होती है स्कूटर में, बाइक में, कार में, बस में, उसे ईंधन टैंक कहते हैं। क्या तुम्हारा मतलब है कि तुम्हें पीने के लिए पानी नहीं चाहिए? टीना ने चौंक कर पूछा।
नहीं, साफ़ पानी से तो मेरा रॉकेट चलता है, जीटो ने बताया। रॉकेट वापस टीना की छत पर पहुँच गया था। टीना उतर आई, पर वह उदास थी कि वह जीटो की मदद नहीं कर सकी। जीटो ने हाथ हिलाते हुए कहा, अलविदा, मैं साफ़ पानी लेने अंटार्कटिका जा रहा हूँ। अंटार्कटिका बच्चों एक ऐसा सुनसान महाद्वीप है जो दक्षिणी ध्रुव पर स्थित है और लगभग पूरी तरह से ये बर्फ़ से ढका हुआ है और जहाँ पर लोग रहते ही नहीं हैं, नाम मात्र। हाँ, याद रखना, तुम हर बार एक गिलास पानी लेने अंटार्कटिका नहीं जा सकोगी। रॉकेट ऊपर उठा और धीरे धीरे पीले गोले में बदला और फिर नीले आकाश में खो गया। तो बच्चों, ये पाठ किसने लिखा है? दिलीप एम साल्वी ने। बच्चों, मैं आशा करती हूँ आप इस पाठ को दोबारा पढ़ेंगे और इसका मतलब समझेंगे। धन्यवाद।